नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। arvind kejriwal की जीत की लहर बॉलीवुड तक पहुंच चुकी है। बॉलीवुड से भी ये खबरें आने लगी हैं कि विकास की जीत हुई है, बदलते माहौल की जीत हुई है और अच्छे कामों की जीत हुई है। तो यानी कि समझ चुके हैं कि किस तरीके से जनता को क्या चाहिए। जनता वो राजनीति नहीं चाहती जो धर्म के आधार पर आपको गुमराह किया जाए या धर्म के आधार पर दंगा किया जाए या हिंदू और मुस्लिम करके आपस में भिड़वा दिया जाए और वोट पा लिया जाए। आपने जिस जिस जगह जाकर रैलियां की हैं भारतीय जनता पार्टी ने, वो वहां पर यही दिखाना चाहती थी कि आपके साथ केजरीवाल गलत कर रहे हैं। शाहीन बाग का समर्थन करना यानी कि जनता का विरोध करना है। लगातार ये बयान सामने आते रहे कि केजरीवाल को पाकिस्तान चले जाना चाहिए, केजरीवाल को इमरान खान से नसीहत लेनी चाहिए, केजरीवाल और इमरान खान एक साथ हैं और एक ही कामों को देखते हैं और एक ही पहलू पर चलते हैं। बार-बार बोला गया, बार-बार, लेकिन नतीजा क्या मिला वो सबने देखा। अब तो हर कोई समझ गया है कि बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता, गुमराह नहीं किया जा सकता। जागरूकता जिसे कहते हैं वो अब हर घर घर तक पहुंच रही है। यहाँ पढ़े लिखे हैं, युवा वर्ग है, अपनी आवाज उठाना जानते हैं, बुलंद करना भी जानते हैं। तो अब ऐसे में जो हवा बदली है दिल्ली की, वो लहर बॉलीवुड तक पहुंच रही है। और यहाँ विशाल डडलानी जो संगीतकार हैं और जिन्होंने आम आदमी पार्टी का कैंपेन सॉन्ग भी, आ, लिखा था और खुद गाया भी था, और पिछले विधानसभा चुनाव में और लोकसभा में भी विशाल डडलानी आम आदमी पार्टी के साथ कदम से कदम मिलाकर चले। वो खुद कहते हुए भी नजर आ रहे हैं कि नफरत की राजनीति खत्म हुई है और मेरे प्यारे भाइयों ने जीत हासिल की है। यहाँ पर अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और जिस तरीके से आतिशी, सौरभ भारद्वाज, इन सब ने जीत दर्ज की है, एक बार साबित कर दिया कि दिल्ली वासियों को क्या चाहिए। यहाँ रफ-, नफरत की राजनीति नहीं चलती, यहाँ हर मुख्यमंत्री हर घर घर और हर दिल में बसता है जो काम करता है और जो जनता के बारे में सोचता है। तो यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा कि आईआईटी अरविंद केजरीवाल ने की है। तो यहाँ पर विशाल डडलानी बोलते हैं कि उन्होंने ये मुकाम भी नहीं छोड़ा, यहाँ भी अपनी आईआईटी लिया, यानी कि यहाँ भी उन्हें चाहिए कि अगर 100 प्रतिशत कुछ किया है तो उसके बलबूते पर हमें चुना जाना चाहिए या हम आने चाहिए। तो केजरीवाल ने वही मेहनत, वही लगन दिखाई और वही मेहनत करते हुए आगे बढ़े और दिल्ली का चुनाव जीत गए और फिर से मुख्यमंत्री 16 तारीख को शपथ ले लेंगे। 16 फरवरी को रामलीला मैदान में अरविंद केजरीवाल फिर से मुख्यमंत्री की शपथ लेने वाले हैं। और बॉलीवुड तक जो ये लहर गई है और जो लगातार सामने आ रहा है कि उन्हें भी नहीं चाहिए थी भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में, वो समझ चुकी थी कि वो कैसी राजनीति कर रहे हैं, वो समझ चुके थे कि किस तरीके से माहौल को गंदा किया जा रहा है। इस माहौल को गंदा नहीं करना था, समझाना था, समझना था और कामों को दिखाना था। बिजली, पानी, अस्पताल, स्कूल, और अभी भी स्कूल को लेकर मनीष सिसोदिया बोलते भी नजर आ रहे हैं कि हम आगे स्कूलों में और बेहतर कार्य करेंगे। जहां हमने स्मार्ट क्लासेस लगवाई हैं, जहां इलेक्ट्रॉनिक तरीके से सब कुछ किया जा रहा है, अब स्कूल के बारे में हम और आगे तक सोचेंगे। तो जो काम किए हैं वो दिखाई दे रहे हैं और इस दिखने के बलबूते पर वोट मिले हैं और ये वोट के बलबूते पर मुख्यमंत्री दोबारा बनते हुए यहाँ पर अरविंद केजरीवाल नजर आ रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी की जो हार हुई है वो उन्हीं की अंदरूनी कमजोरियां हैं, उन्हीं के मुद्दे हैं, उन्हीं के काम हैं। अब आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मुझे दीजिए इजाज़त और ऐसी बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SPN9 news.